राजदान में इस बार हुए लोग सभाद चुनाओं में बासवाडा सीट से चुने गई सांसद राजकुमार रोग की काफी चर्चा हो रही है राजकुमार रोग ने आदिवासियों के हितों के लिए आवाज उठाने के उद्धिश्य से पिछले साल भारत आदिवासी पार्टी की स्थापना की ऐसे में इस बार उन्होंने पहली बार लोग सभाद चुनाओं लड़ा और भारतीय जनता पार्टी के बड़े निता महिंदरजीत सिंग मालविय को हरा दिया राजकुमार रोट इससे पहले भारतीय ट्राइबल पार्टी के टिकेट पर दो बार विधान सभाज चुनाओं भी जीत चुके हैं साल 2018 में वो पहली बार राजस्थान के 84 विधान सभाज सीट का चुनाओं जीत कर उस चुनाओं में सबसे युवा विधायक बने थे राजकुमार रोट अब राश्थरिय राजनीती में पैर रख चुके हैं आईए जानते हैं राजकुमार रोट के पास कितनी समपत्ति है उन्होंने चुनाओ आयोक को दिए गए शपत्त पत्र में इसका ब्यौरा दिया था तो दोनों के पास 3,70,000 रुपए कैश है हाला कि दोनों बैंकों में 2,63,75 रुपए भी जमा हुए है वहीं रोध के पास जेवराद की बात की जाए तो राजगमार रोध के पास 30 ग्राम सोने के गहने है जिसकी कीमत लगबग 1,5 लाख रुपए है वहीं उनकी पतनी के पास 70 ग्राम सोना और 600 ग्राम चांदी के गहने है जिनकी कीमत 3,90,000 के आसपास बताई जा रही है ऐसे में दोनों के पास कुल मिलागर 5,48,000 रुपए के गहने है साथ है उनके पास वहनों की बात की जाए तो रोत के पास एक महिंदरा स्कॉर्पियो कार है जिसकी कीमत 16,25,000 रुपए बताई गई है वहीं उनके पास एक बजाज डिस्कवर बाइक है जो उन्होंने साल 2011 में खरीती थी और अब उसकी कीमत 12,800 रुपए आ की गई है उनकी पत्नी के पास साल 2019 में खरीदी हुई एक होंडा स्कूटी है जिसकी कीमत 31,320 रुपए है ऐसे में कुल मिलाकर राजकुमार रोत और उनकी पत्नी के पास कुल 29,67,689 रुपए की चल संपत्ती है साथ ही उनके पास जमीन मकान की बात करें तो राजकुमार रोत और उनकी पत्नी के पास डूंगरपुर कृशी योग्य भूमी है जिसकी कुल कीमत 4,90,000 रुपए बताई गई है उनकी पत्नी के पास डूंगरपुर में गैर कृशी योग्य भूमी है जिसकी कीमत कुल 37,95 रुपे बताई गई है वहीं उनके पास जैपुर में एक फ्लैट भी है और ये कुल संपत्यों का ब्यारा हम दे रहे हैं जिसकी कीमत लगभग 41,00,000,000 रुपे है लेहाजा रुथ की कुल चल अचल संपत्यों की बात करें तो राजकुमार रुथ और उनकी पत्ने के पास चल अचल संपत्यों को मिलाकर लगभग 1,17,000,000 रुपे से ज्यादा की संपत्ती है